Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता आलू और प्याज का, जिसे खाने के बाद में आप कचौरी समोसा तो बिल्कुल भूल जाएंगे। तो एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे एक आलू को मैंने छिलके उतार के उसको बारीक ग्रेट कर लिया ग्रेटर में, वो एक बाउल में डाल देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे 3 हरी मिर्ची और एक प्याज को अच्छे से बारीक कर लिया था मिक्सी में पीस के, तो वो डाल देंगे। उसके बाद आधा गाजर और आधा मैंने यहाँ पे बीटरूट लिया, उसको भी मैंने ग्रेटर में अच्छे से ग्रेट कर लिया, वो डाल देंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, मैंने यहाँ पे लिया है बेसन का आटा 2 चम्मच और 2 चम्मच सूजी ली है। सूजी को डालने के बाद में हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे वाइट तिल डालेंगे। वाइट तिल अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। इन सबको अच्छे से कर लेना है मिक्स, ताकि ये जो हमारा बेसन का आटा और सूजी है वो अच्छे से मिक्स हो जाए इन सब के साथ में। और सूजी को रेस्ट करने के लिए 5 से 10 मिनट देना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए इन सबको हम पहले ही मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम 5 मिनट के बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे गेहूं का आटा। मैंने यहाँ पे 2 कप गेहूं का आटा लिया है। उसके बाद डालना है हमें स्वादानुसार नमक। नमक ऐड करने के बाद में हमने जो बारीक कटा हुआ धनिया रखा था वो डाल देंगे। उसके बाद हम डालेंगे बारीक एकदम जीरे को हाथ में क्रश कर लेंगे, वो डालेंगे। अच्छे कलर के लिए हल्दी डालेंगे और हम डाल लेंगे यहाँ पे रेड चिली फ्लेक्स। और उन सबको डालने के बाद में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियों में हमारे मॉइस्चर होने की वजह से पानी की बहुत ही कम ज़रूरत पड़ेगी, तो आप ज़्यादा पानी एकदम से ऐड नहीं करें, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका मस्त वाला डो लगा लें। डो हमारा बिल्कुल भी ढीला नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो चकले से चिपकेगा और हमारा नाश्ता बिगड़ सकता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बढ़िया सा हम डो लगा लेंगे। और ये हमारा डो ऑलमोस्ट बन के रेडी हो चुका है। तो ये डो रेडी हो गया। उसके बाद हम इसकी लोई बनाएंगे। तो आप अगर आप चाहें तो पहले ही छोटी लोई छोटी पूड़ी की साइज़ में बना सकते हैं, और आप चाहें तो कटोरे की सहायता से इसको अच्छा राउंड शेप भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं उसको कटोरे की सहायता से अच्छा सा राउंड शेप देने वाली हूँ। एक लोई लेने के बाद में इसको बड़ी रोटी की साइज़ में हमें बेल लेना है। तो बड़ी रोटी की साइज़ में बेल लेंगे हम इसको, ताकि हम इसको अच्छे से शेप दे सके। तो ये बड़ी साइज़ में बेल लेने के बाद में एक कटोरी ली है मैंने जो राउंड शेप में है, और उसके बाद कटोरी की सहायता से इसको बढ़िया ही बढ़िया सा गोल शेप में हम 2 पूड़ियों को काट लेंगे। आपको मैं दिखा देती हूँ, बहुत ही अच्छा सा शेप आ चुका है और दिखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। एक्स्ट्रा जो आटा है हम इसको निकाल लेंगे और एक एक पूड़ी को हम एक प्लेट में रख लेंगे, ताकि फिर उसके बाद हम चलेंगे इसको फ्राई करने की तरफ। तो गाइज़ मैं यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें आगे अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए। तो यहाँ पे सारी पूड़ियाँ मैंने बना के एक एक करके प्लेट में रख ली है। इसको चलेंगे हम फ्राई करने की तरफ। तो पैन में पहले ही ऑयल को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था, तो हमको पूड़ी इसके अंदर डालेंगे और उसको हम हल्के हल्के हाथों से दबाएंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो हल्के हल्के हाथों से इसको प्रेस करना है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, बस एकदम बहुत कम प्रेस, मतलब ज़्यादा दबाव नहीं डालना है उसके ऊपर, हल्के हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। तो ये हमारी पूड़ी बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है।
आप देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत अच्छा है। बीटरूट की वजह से इसका थोड़ा सा रेडिश कलर आया है, दिखने में बहुत प्यारा लग रहा है। तो एक एक करके हम ये सारी पूड़ियों को प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। Thank you so much for watching. Till then bye bye. खाओ पियो मज़े करो, टेक केयर।